Revision everything में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आज हमने जीके का एक टॉपिक लिया हुआ है, तापमापी को बदलना। कहने का क्या मतलब है कि अगर आप एग्ज़ाम देते हैं या फिर ऐसा क्वेश्चन आता है कि आपको कोई टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में दिया हुआ है तो बोल देगा उसे फारेनहाइट में चेंज कीजिए, या फिर फारेनहाइट में दिया हुआ है तो उसे बोल देगा केल्विन में चेंज कीजिए। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं और आज हम इन्हीं को याद करने वाले हैं, क्योंकि जनरली ये फार्मूला किसी को याद नहीं होता। तो वो फार्मूला कौन सा है? सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच बराबर आर बटा चार। कहने का क्या मतलब है कि अगर आपको डिग्री सेल्सियस को फारेनहाइट में बदलना है तो आप इतना फार्मूला ले लीजिए। जो तापमान आपको डिग्री सेल्सियस में दिया हुआ है उसका यहाँ पे मान रख दीजिए और बराबर कर लेंगे तो ये सॉल्व हो जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई तापमान आपको फारेनहाइट में दिया हुआ है उसे केल्विन में चेंज करना है तो इस इतना फार्मूला आप यहाँ से उठा लीजिए और उसे चेंज कर सकते हैं। लेकिन ये फार्मूला याद ही नहीं होता है, तो चलिए आज इसी को हम एक याद करने की कोशिश करेंगे। देखिए, अगर आपको ये फार्मूला आसानी से याद रखना है तो सबसे पहले आपको तापमान, तापमापी जो होता है यानी थर्मामीटर जो होता है उसका न्यूनतम वो कितना मापता है और अधिकतम कितना मापता है उसको आपको पता होना चाहिए। जैसे कि अगर हम डिग्री सेल्सियस की बात करें तो ये जीरो डिग्री से सौ डिग्री सेल्सियस तक मापता है, यानी मिनिमम जीरो डिग्री सेल्सियस मापेगा और अधिकतम सौ डिग्री सेल्सियस मापेगा। और जैसे कि पानी का क्या होता है कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे जम जाएगा और सौ डिग्री सेल्सियस पर उबल जाएगा, तो ये सेल्सियस का है। फिर अगला है फारेनहाइट। फारेनहाइट मिनिमम बत्तीस फारेनहाइट नापता है और दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट मापता है, ठीक। केल्विन की बात करें तो दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर, यानी कि मिनिमम दो सौ तिहत्तर मापेगा और अधिकतम मापेगा तीन सौ तिहत्तर। और रोमर की बात करें तो जीरो से अस्सी, यानी जीरो डिग्री मापेगा और अस्सी डिग्री मापेगा। तो आप ये जो न्यूनतम और अधिकतम यानी मिनिमम और मैक्सिमम है इसको याद कर लीजिए, ठीक है। जीरो से सौ होगा किसका? सेल्सियस का। फारेनहाइट का बत्तीस से दो सौ बारह, केल्विन का दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर और रोमर का जीरो से अस्सी। तो इसी के बेस पे वो फॉर्मूला हम लोग बनाएंगे। कैसे? देखिए फॉर्मूला क्या होता है, मापक माइनस मिनिमम बटा मैक्सिमम माइनस मिनिमम गुणे बीस। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे जो भी फॉर्मूला है उसको लिख दिए हैं। जैसे मापक यहाँ पे सेल्सियस मापक है तो यहाँ पे सेल्सियस हम लिख दिए हैं, माइनस मिनिमम सेल्सियस वाला हमने अभी देखा सेल्सियस मिनिमम कितना मापता है तो जीरो डिग्री, उसको यहाँ पे हम लिख दिए हैं, बटा मैक्सिमम माइनस मिनिमम यानी सौ माइनस जीरो, क्योंकि जो सेल्सियस है वो मिनिमम जीरो और मैक्सिमम सौ डिग्री सेल्सियस मापता है, ठीक।
और गुणे बीस। और इसी तरीके से हमने सब में मैक्सिमम और मिनिमम रख दिया है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो पहले तो सबसे पहले हम जो भी घटाया जाना है उसको हम घटा देंगे तो ये वाला फॉर्मूला मतलब ये निकल के आएगा सी बटा सौ गुणे बीस के और एफ माइनस बत्तीस यानी दो सौ बारह में से अगर बत्तीस घटाएंगे तो नीचे एक सौ अस्सी बचेगा। और इसकी बात करें तो तीन सौ तिहत्तर में से दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तो सौ बचेगा। यहाँ पे अस्सी में से जीरो घटाएंगे तो अस्सी बचेगा। तो ये मिल मिल गया। फिर इसके बाद जब हम बीस से सब में भाग देंगे, मतलब इन दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो ये हमारा वही पुराना वाला फॉर्मूला निकल कर आ जाएगा। और ये फार्मूला तभी आप निकाल पाएंगे जब आपको जो थर्मामीटर है उसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू पता होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप उसके माध्यम से इसको आराम से याद रख सकते हैं, ठीक। और तापमान के बारे में कुछ दो चार तापमान के बारे में हम देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट होता है। सबसे पहला है पृथ्वी का औसत तापमान, वो होता है पंद्रह डिग्री सेल्सियस, यानी हमारी जो पृथ्वी का औसत तापमान है वो पंद्रह डिग्री सेल्सियस है। अगर आप कभी पानी पिएंगे जो कि तुरंत बोर करके निकाला जाएगा या फिर नल से निकाला जाएगा, तो गर्मी में आप पिएंगे तो वो आपको ठंडा लगता है और ठंड में पिएंगे तो वो गर्म लग गर्म लगता है। इसका यही कारण है कि पृथ्वी का जो औसत तापमान है वो हमेशा बराबर रहता है, बदलता है बाहर का तापमान। मान लीजिए बाहर का तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस है और पृथ्वी से जो हम पानी निकाल रहे हैं उसका तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस है, इसलिए गर्मी में हमें पानी ठंडा लगता है। और वहीं अगर हम ठंड की बात करें तो ठंड चला जाता है दस डिग्री सेल्सियस पे, आठ डिग्री सेल्सियस पे। और अगर मान लेते हैं ठंड के समय दस डिग्री सेल्सियस है और हम जब पृथ्वी का पानी निकालेंगे तो वो पंद्रह डिग्री सेल्सियस होगा, तो उसके मुकाबले वो पानी गर्म लगता है, ठीक। और अगर हम room_tempreture की बात करें तो वो होता है सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। body_tempreture की बात करें तो डिग्री सेल्सियस में सैंतीस, फारेनहाइट में अट्ठानवे डिग्री और केल्विन में तीन सौ दस। और यहाँ पे एक बात आप लोग और याद रखिए कि चाहे फारेनहाइट हो चाहे केल्विन हो, यहाँ पर डिग्री लगता है, लेकिन जो केल्विन है उसमें डिग्री नहीं लगता है, ठीक है। सेल्सियस और फारेनहाइट में डिग्री लगेगा, केल्विन में डिग्री नहीं लगता है। यहाँ पे देखिए तीन सौ सैंतीस डिग्री सेल्सियस हमने लिखा हुआ है, यहाँ पे अट्ठानवे डिग्री फारेनहाइट, लेकिन यहाँ पे केवल तीन सौ दस केल्विन लिखा हुआ है, ठीक है। अब आगे देखते हैं NTP, normal temperature and pressure, ये होता है बीस डिग्री सेल्सियस और स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर होता है चालीस डिग्री फारेनहाइट। और दूसरी बात क्या है कि अगर हम किसी भी तापमान को केल्विन में मापते हैं तो उसे परम ताप बोला जाता है। जैसे कि अगर आप केमिस्ट्री पढ़े होंगे अच्छे से तो वहाँ पे परम शून्य ताप बोलता है, तो परम शून्य ताप क्या होता है, जीरो डी, जीरो केल्विन, ठीक। तो ये था तापमापी और उससे संबंधित कुछ तथ्य। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट यही है कि आप न्यूनतम और अधिकतम याद कर लीजिए, फिर उसके बाद आप आराम से ये फॉर्मूला निकाल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.